Most awaited film Gadar 2। Yes दोस्तों, ट्रेलर देखने के बाद मतलब ये जो माहौल बना था ना, जस्ट ये इमेजिन कर रहा था मैं कि काश ये ट्रेलर मैं थिएटर में देख लेता। बॉस ब्रिलियंट, मज़ा आ गया। एनीवेज, अगर इस ट्रेलर के बारे में ऑन सीरियस नोट बात करूँ ना, बहुत ही बेहतरीन, मतलब मैं वो बोलते हैं ना बार बार मास ऑडियंस, मास ऑडियंस, जिसको बोलते हैं भाई मास ऑडियंस के लिए बनाया गया ट्रेलर, मास ऑडियंस के लिए बनाई गई है फिल्म। और जो लोग भाई गदर से कनेक्टेड है उनके लिए तो भाई ये पैसा वसूल है। ये ट्रेलर से भी बहुत कुछ कहने की कोशिश करती है ऐसी फिल्म है। और यहाँ पे जो लोग बार बार बोल रहे हैं ना कि सनी देओल साइड रोल है, ये है वो है, भाई आपको जवाब मिल जाएगा ऑटोमेटिकली थिएटर्स में। कोई साइड रोल वगैरह नहीं है, ये सब फेक चीज़ें बंद कीजिए। आपको भी पता है, सबको पता है कि इस मूवी की जो हाइप है वो इतनी बढ़ चुकी है कि अब इनके पास क्रिटिसाइज़ करने के लिए कुछ बचा नहीं है। This will be all time blockbuster film, no doubt at all. मैं सिर्फ ये ट्रेलर से तो एक बात समझ में आती है कि भाई सनी देओल का जो वो अंदाज़ था वो उन्होंने वापस रिक्रिएट सच में किया है, क्योंकि क्या है, 22 साल बाद कोई भी चीज़ को वापस दोहराना वो भी उसी एनर्जी के साथ बहुत मुश्किल है। आपको लगता बहुत ईजी है, नहीं है पॉसिबल, पर यहाँ पे उन्होंने किया है भाई, ये बाप लेवल है। रही बात उस उत्कर्ष की, आप कोई भी एंगल से ये मत समझिए कि उसको बहुत ज़्यादा काम होगा। वो उतना बड़ा एक्टर आगे चल के बनेगा नहीं बनेगा मुझे उसके बारे में पता नहीं। वो जो जीनियस फिल्म में उसने कैरेक्टर किया था, मुझे, मैंने वो फिल्म नहीं देखी थी ऑनेस्टली, शायद सुना है मैंने, जीनियस में ही था वो। आ, ठीक है, उसकी तारीफ़ थोड़ी बहुत हुई थी, पर भाई मुझे उस एंगल से कुछ नहीं लगता है कि इसको ये डायरेक्टर मतलब अपने बेटे को बहुत ज़्यादा काम देने की रिस्क लेगा। हाँ, ये बात है कि उत्कर्ष की भी एक लव स्टोरी है, उत्कर्ष को लेके ये फिल्म है, लेकिन भाई आखिर बेटे को बाप ही बचाएगा। और ये बात मत भूलो कि इसमें मैंने सीधा बात बोला ना आपको कि अगर सनी देओल जी को अगर छोटा रोल होता ना, वो मूवी साइन करते ही नहीं। मैं आपको बोल रहा हूँ भाई, उनके एटीट्यूड से बोल रहा हूँ मैं, गारंटी। इतने साल से भाई उनको फॉलो किया है, पॉसिबल ही नहीं है। ये मूवी गदर 2 है या सनी देओल जी की है, ये अफवाह फैलाना बंद करो। This will be all time blockbuster. ये एक रिव्यू है, ये क्विक रिव्यू है, इसका बड़ा रिव्यू आएगा। ये बहुत मज़ा आ गया है ट्रेलर देख के, मैं वापस एक बार देखूंगा। और ये बात है कि मैं हर आ, बोलते हैं ना कि हर एक आवर में मैं ट्राई करूंगा, जैसे मैंने जवान का किया था, कितने व्यूज़ आए उसके बारे में मैं डेफिनेटली आपको व्यू ये बताने की कोशिश करूंगा आज पूरा दिन। I will try my best, अगर मैं फ्री हूँ तो डेफिनेटली दूंगा आपको। भाई जाइए जाके देखिए भाई ट्रेलर, वो <laughs> बाप लेवल काम करना बंद हो जाएगा दिमाग, मज़ा आ गया यार।